सीरियल कुल्फी कुमार बाजेवाला में फाइनली कुल्फी के लिए आया खुशियों का दिन भाई मैं तो बहुत खुश हूँ कुल्फी के लिए ओ मैं गॉड बले बले कुल्फी अपने गैंग के साथ फानल राउंड में पहुच गई है वैसे कुल्फी ने फानल राउंड में पहुशने के लिए कौन-कौन से त्या किये आप भी देखिए सीरियल कुल्फी कुमार बाजेवाला में आज कुल्फी और उसके गैंग की हालत काफी खराब है पेट पकड़े ये सब पहुच गए हैं रेस्ट रूम में भूक ने सभी बच्चों के होसले को तोड़ दिया है और ऐसा हो भी क्यों ना आखिर दो दिन से इन बच्चों ने कुछ नहीं खाया है भूक ने बच्चों का हाल बेहाल कर रखा है वही राहत की बात ये है कि कुलफी और उसके गांग ने दा लिटल सूपर स्टार के ओडिशन राउन में जगदे फटे कर दिये है और तभी तो यहां बच्चों से मिलने इस सिंगिंग रियालिटी शो की प्रिडियूसर मिया आती है अप लोग बेनाप रूप हो ना यूज वस्टों कितना अच्छा को कि आप लोगों ने इस लिम में आप लोगों को परसनी को अगराचलेट करने के लिए आई तो बोल्ती ज़्किला इस आप लोगों के लिए पारिवाड पर प्रश्चिर बात देना चाहिए ना इसके बाद तो वो हुआ जो बच्चे भी चाहते थे बच्चों से खाने के बारे में पूछ कर मिया मायाम ने तो जैसे बच्चों की मन मांगी मुराद पूरी कर दी अच्छा आप लोग करके थक गए होगे ना बहुत बच्चे बच्चे भी कुछ खाया ना इसको बच्चे भी कुछ कहाया ने इसको और फिर आया बच्चों के लिए छपन भोग चिप्स बच्चों ने दिल खोल कर खाया और अपने बच्चों ने दिल खोल कर खाया और पेट पूजा तो हो गई चलिए अब चलते हैं कुलफी के पास और जानते हैं उनकी आज की दावत के बारे में दर्शकों को बता दें कि इस दावत के लिए कुलफी यानि के आकरिती और उसके गैंग ने काफी त्याग भी किये थे सुनिए कितनी देर भूका रहा ये बच्चा गैंग तो कुलफी पहली जीत तो आपको मिल गई है आप फाइनल्स तक पहुँच गई है आगे के क्या इरादे हैं वेल फाइनल्स में जो होगा देखा जाएगा फिलहाल तो कुलफी आप और आपके सभी दोस्त इस दावत का लुट्फ उठाईए और फाइनल्स की टेंशन को कुछ पल के लिए भूली जाएए मुंबई से जारा खान की रिपोर्ट E24